प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है दमोह जिले की चिट्ठी। आलेख अनिल जैन, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। मध्यप्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षाएँ कल से शुरू हो रही हैं। दमोह जिले में कक्षा दसवीं के सत्रह हजार पाँच सौ चौरानवे और बारहवीं के सोलह हजार से ज्यादा विद्यार्थी इन परीक्षाओं में शामिल होंगे। जिले में परीक्षा के लिए कुल पिचासी परीक्षा केन्द्र बनाए गए हैं। इस बार बारह केन्द्रों को संवेदनशील और अतिसंवेदनशील घोषित किया गया है। केन्द्र अध्यक्ष और सहायक केन्द्र अध्यक्ष की ड्यूटी कलेक्ट्रेट स्थित एनआईसी से लगाई जाएगी। जिले के मौसम में बदलाव दिखने लगा है। दिन और रात के तापमान में भी उतार चढ़ाव दर्ज किया जा रहा है। दोपहर में धूप चुभने लगी है। अब सिर्फ रात में ही ठंड का एहसास हो रहा है। ठंड कम होने से मच्छरों की दस्तक हो गई है। अचानक मौसम में बदलाव से लोगों की परेशानी भी बढ़ रही है। पेड़ों से पत्ते भी गिरना शुरू हो गए हैं। कृषि वैज्ञानिकों की माने तो आने वाले दिनों में दिन और रात के तापमान में वृद्धि होने की संभावना है। साथ ही आर्द्रता में भी कमी होने से रबी फसलों में पानी की जरूरत पड़ेगी। इसको ध्यान में रखते हुए रबी फसल में सिंचाई प्रबंधन के लिए किसानों को सलाह दी गई है। जिले की कृषि उपज मंडी में नई फसल की आवक शुरू हो गई है, जिससे मंडी में अब किसानों की भीड़ भाड़ दिखाई देने लगी है। इस बार अरहर और सरसों की उपज किसान ज्यादा लेकर आ रहे हैं। अरहर तीन हजार छह सौ दस से सात हजार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल और मॉडल रेट सात हजार चार सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल किसानों को मिल रहा है। वहीं सरसों का चार हजार चार सौ से लेकर पाँच हजार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल मिल रहा है, जबकि सरसों का मॉडल रेट पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल तक है। व्यापारियों की माने तो आगामी दिनों में आवक और भाव दोनों बढ़ने की उम्मीद है। अगले महीने से समर्थन मूल्य पर गेहूँ, चना, मसूर और सरसों की खरीदी की जाएगी। इसके लिए छह फरवरी से पंजीयन का काम चल रहा है। अब तक तेरह हजार नौ सौ इकतालीस किसानों द्वारा पंजीयन कराए गए हैं, जिसमें से गेहूँ के लिए बारह हजार चार सौ इक्यावन, चने के लिए पाँच हजार तीन सौ अट्ठानवे, मसूर के लिए एक हजार सात सौ चौसठ और सरसों के लिए दो सौ सड़सठ किसानों ने पंजीयन कराया है। जबकि बीते साल कुल अड़तीस हजार आठ सौ अट्ठावन किसानों ने पंजीयन कराया था। इस बार कम पंजीयन कराने के पीछे खुले बाजार में गेहूँ का मूल्य समर्थन मूल्य से ज्यादा होना बताया जा रहा है। पिछले दिनों दमोह सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल कुंडलपुर के समीप स्थित रुकमणी मठ पहुँचे और उन्होंने जनसमूह और अधिकारियों की बैठक ली। इस दौरान उन्होंने कहा कि एक हजार वर्ष पुराने रुकमणी मठ मंदिर के जीर्णोद्धार के बाद रुकमणी की मूर्ति स्थापित की जाएगी।
उन्होंने कहा कि अभी रुक्मणी देवी की मूर्ति दमयंती संग्रहालय दमोह में रखी हुई है। केंद्रीय राज्य मंत्री ने पथरिया में स्थित शासकीय महाविद्यालय में जिम और सभागार का भी लोकार्पण किया। जिले में पांच से अठारह वर्ष तक के बालक बालिकाओं में हीमोग्लोबिन की कमी देखी जा रही है। पिछले दस महीनों में स्वास्थ्य टीम के द्वारा बालक बालिकाओं का हीमोग्लोबिन एचबी टेस्ट किया गया। अठारह हजार तीन सौ सत्ताईस के शरीर में खून की कमी पाई गई। इनमें सात सौ सत्तावन बच्चे अति गंभीर पाए गए। जिले में कुल इकसठ हजार छह सौ टेस्ट किए गए। राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा राष्ट्रीय मेरिट कम मीन्स छात्रवृत्ति परीक्षा की प्रदेश स्तरीय रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें दमोह जिला प्रदेश भर में अव्वल रहा है। दमोह ने प्रदेश के भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर जैसे महानगरों को पीछे छोड़ा। दमोह का स्कोर सात दशमलव छह नौ रहा। पथरिया में नवनिर्मित श्री दिगंबर जैन विरागोदय तीर्थ में पंचकल्याणक जिनबिंब महोत्सव निर्विघ्न और शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गया। यह आयोजन एक से पंद्रह फरवरी तक किया गया। इस दौरान भगवान आदिनाथ के पांच कल्याणकों का विधि विधान पूर्वक मंचन और गजरथ फेरी आयोजित की गई। उपकाशी के नाम से प्रसिद्ध हटा से संयोगिता खटीक ने सिविल जज परीक्षा को उत्तीर्ण कर परिवार और शहर का नाम रोशन किया। वहीं दमोह नगर के निवासी ऊर्जा सिंह ठाकुर का चयन भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट इंजीनियरिंग शाखा के पद पर हुआ है। उनकी ऑल INDIA रैंक फर्स्ट रही। महाशिवरात्रि पर जिले के शिवालयों में शिव भक्तों ने भगवान शिव का अभिषेक कर पूजा अर्चना की। देव श्री जागेश्वर नाथ मंदिर बांदकपुर में भगवान भूत भावन भोलेनाथ के एक हजार आठ नामों से हवन यज्ञ आयोजित किया गया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।